नमस्कार, आप देख रहे हैं N20 LIVE, मैं आर रॉय आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि N20 LIVE की टीम अलग अलग पंचायतों में जाकर वहां के प्रत्याशियों से ये जानने की कोशिश कर रही है कि किनका क्या सोच है और किस उम्मीद और विश्वास से वो चुनाव लड़ रहे हैं। तो उसी के क्रम में आज हम पहुंचे हुए हैं सिवान सदर के महुआरी पंचायत में। और महुआरी पंचायत में मेरा आने का सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि जो भी यहाँ के प्रत्याशी लोग हैं उनका जो सोच है वो आप तक हम पहुँचाएँ। तो उसके क्रम में हमारे साथ आज जुड़े हुए हैं महुआरी पंचायत से सरपंच के पद पर नामांकन करके आए हुए हैं यहाँ के वृंदा देवी और उनके पति जो है राजेन्द्र यादव जी। इसके पहले पाँच साल तक ये लोग सरपंच की गद्दी पे विराजमान थे और पाँच साल से लोगों की लोग सेवा भी कर रहे हैं और जनता के हर दुख सुख में इन्होंने बढ़ चढ़ के हिस्सा भी लिए हैं और हर एक पंचायत की जनता इनसे रूबरू है, किसी परिचय की ये मोहताज है नहीं। तो आइए इनसे जानते हैं कि कितना चरणों में इन्होंने नामांकन किए हैं और कितना बजे इनका नामांकन हुआ। सबसे पहले स्वागत है हमारे चैनल पर सरपंच जी आपका।
धन्यवाद।
तो जैसा कि आप नामांकन करके आ रहे हैं, कितना फेज में नामांकन किए हैं आप?
जी।
कितना चरण में नामांकन हुआ? एक में के दो में? एक दो में।
दो में। जी।
तो जैसा कि चुनाव काफ़ी नज़दीक है, उनतीस सितंबर को चुनाव होने वाला है, तो सारे प्रत्याशियों का दौरा तेज हो चुका है और इस बार का जो चुनाव है काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। है इतना तादाद में लोग कभी नहीं जाते थे नॉमिनेशन के लिए, इस बार ब्लॉक पूरा जाम हो जाए लोगों के जमावड़ा के चलते। तो क्या आपको लग रहा है कि इस बार का चुनाव आसान होने वाला है किसी के लिए?
जी, <clears throat> हम लोग तो काम किए हैं तो आसान है ही है। जनता अभी भी हम लोग के साथ है और रहेगी। हैं, जनता ही कहती है कि नहीं नहीं जो पुराने हैं उन्हीं को रखेंगे, जो काम किए हैं। हम ग्राम कचहरी भी लगाए हैं। हैं, पहले जैसा नहीं है कि ग्राम कचहरी नहीं लोग लगाते थे, लेकिन हम ग्राम कचहरी भी लगाए और केस का निपटारा भी किए। हैं, थाना में जो भी केस जाता था मैं उसको फ़ोन करके आपस लेकर ग्राम कचहरी में उसको सलटाते थे।
सही बात है। जैसा कि देखा जा रहा है कि और भी जो प्रत्याशी लोग हों, जैसे मुखिया हो गए, बीडीसी हो गए, वार्ड हो गए, तो उन लोगों को सरकार द्वारा फंड मिलता है तो उसके बदले वो लोग काम करके जनता को देते हैं। लेकिन आप लोगों को कोई फंड नहीं मिलता है। जो भी आप लोग करना है ज़मीनी स्तर पर ही कार्य करना है और लोगों के बीच का ही कार्य करना है, जिसमें किसी को अन्याय ना हो, सबको एक समान लेके साथ में चले। तो क्या पाँच साल में जो लोगों के साथ आप न्याय किए हैं, लोगों को एक साथ लेके चलने का जो आप काम किए हैं, क्या आपको लग रहा है कुछ कार्य को देखते हुए जनता उनतीस तारीख को वोट करेगी?
जी, वो पाँच साल जो किए हैं, हैं उनतीस तारीख को वो लोग वोट करेगा, ऐसा दूर मत नहीं है कि नहीं करेंगे वो लोग।
एक चीज़ देखा जा रहा है सरपंच जी के इस बार के चुनाव में बहुत सारे यूथ भी आ रहे हैं चुनाव लड़ने के लिए। यूथ आ रहे हैं ये सही बात है, लेकिन जहां फंड है उस पे आएंगे तो और खुशी की बात है। लेकिन जो ये पद होता है, सरपंच का जो पद होता है, ये एक अनुभवी व्यक्ति का ये काम है, क्योंकि कोई भी इंसान जब धैर्य रखेगा, शांति से कोई फैसला लेगा, तभी दोनों हक के लिए वो फैसला सही साबित हो सकता है। और नौजवान लोग इसमें आ रहे हैं, क्या आपको लग रहा है कि वो लोग भी इस पंचायत को अपने हिसाब से चलाएंगे तो हर एक जनता खुश रह पाएगी?
वो तो जनता कह रही है कि अनुभव वो लोग का नहीं है, जो पुराने हमारे हैं वही उन्हीं को अनुभव है, हैं, वो पाँच साल अच्छा से चलाए हैं, हैं, आज भी हम उन्हीं को रखेंगे।
क्योंकि देखा जाता है कि जितना भी बड़ा बड़ा पद है, जैसे राष्ट्रपति का, प्रधानमंत्री का, इस पे वही इंसान बैठता है जिसके पास अनुभव ज़्यादा हो, क्योंकि वो अपने दिमाग से काम लेगा, धैर्य से काम लेगा और वो नौजवान आदमी के अंदर ये थोड़ा कम देखने को मिलता है। तो ये तो पंचायत के जनता को तय करना है कि कैसे व्यक्ति को सरपंच की गद्दी पे बैठाती है। तो खैर, हालांकि अब जो चुनाव संपन्न होगा उसके बाद से चुनाव आयोग द्वारा यह भी फैसला कहीं लिया जा सकता है कि जो मुखिया लोग का फंड होता है उसमें से कुछ फंड को काट कर सरपंच लोग को भी दिया जा सकता है। कहीं यही ध्यान रह रहा है वैसे प्रत्याशियों के अंदर जो यूथ लोग हैं, इसीलिए शायद चुनाव में आ रहे हैं। खैर, उन लोग का अपना मुद्दा है। तो जो आप चुनाव का डेट घोषणा हो चुका था उसके बाद से आप दौरा शुरू कर चुके थे, जनता के पास आप जा रहे थे, तो जनता का क्या फीडबैक मिल रहा था आपको?
जनता को बहुत अच्छा <clears throat> फील्ड मिल रहा है, इसलिए कि जो भी सुना है वो लोग कि कुछ फंड कट के आ रहा है, तो जो हम काम किए हैं, जो मेरा छवि है, हैं, उस पर जनता खुश है, हैं, वो हमारे साथ रहेगी। आज जो भी सरकार का फंड हमारे बीच आएगा उसको मैं जनता के बीच में रखकर काम करूँगा।
तो एक चीज़ और है कि जो पंच जो होते हैं, पंच में परमेश्वर विद्यमान होता है, पंच में ईश्वर का वास होता है, तो क्या आप उसकी गरिमा को आने वाले पाँच साल तक फिर बना के रख पाएंगे आप?
जी, अ, मैं जनता को बीच रहूँगा और अपने पद के अनुसार जनता के बीच उतना ज- जो गर्मा है वो गर्मा का हिसाब से जो भी है मेरे पास उसको मान सम्मान रखूँगा।
तो हमारे चैनल के माध्यम से महुआरी पंचायत की जो भी जनता भी आपको देख रही है, उस जनता से आप क्या अपील कीजिएगा उनतीस सितंबर के लिए?
हम जनता से यही अपील करूँगा कि फिर मेरा <clears throat> को वोट देकर जिताए हैं, मैं जनता के बीच रहूँगा और पाँच साल जैसे काम किया है उससे अच्छा करके दिखाऊँगा।
तो जैसा कि हमारे साथ मौजूद थे यहाँ के पूर्व सरपंच, जो यहाँ के पाँच साल तक सरपंच की गद्दी पर भी विराजमान थे, राजेन्द्र यादव जी, और इनका साफ का नाम है कि मैं विगत पाँच वर्षों में जो जनता की सेवा किया हूँ और सबको एक साथ लेकर चलने का जो काम किया हूँ, उसी पे मुझे पूर्णतः विश्वास है कि ये जनता उन कार्यों को देखते हुए उनतीस सितंबर को एक बार फिर से अपना बहुमूल्य और कीमती वोट मुझे अवश्य ही देगी और फिर से अपनी पाँच साल सेवा करने के लिए एक मौका अवश्य प्रदान करेगी। ऐसे ही खबरों को देखने के लिए आप बने रहिए N20 LIVE पे। धन्यवाद।